और लड़की ने जैसे मेरे फोटो को देखा, से जो बरसता है उसको हम पानी कहते हैं, माँ की बहन को हम मौसी कहते हैं, और तैंतीस करोड़ देवी देवता में जो प्रथम पूज्य सबसे पूजा जाए और जिससे हर काम सिद्ध हो जाए उन पे गणपति गणनायक देव कहते हैं। बोले गणपति बाप्पा आए, उनको नमन करता हूं। और मैडम केवल पांच मिनट आपके लेना चाहता हूं। मैं जानता हूं देखो समय की मर्यादा, जिस आदमी के बाल चले गए उसको पता है कि समय क्या है। बिल्कुल गोपाल जी सर, ये भैया आप यार मजाक कर रहे थे यार है। अच्छा अपनी उन जुल्फों पे मत इतराओ, एक दिन ये मंजर भी आ जाएगा। हाँ, और मेरे जैसे किसी टकले ने श्राप दे दिया। हाँ मैडम बहुत बड़ी, अरे टेंशन इतनी है सर। मैंने मांगू सिंह जी, आप मेरे बचपन के साथी हैं, आप बहुत वरिष्ठ हैं, हालांकि बाल आपके बने हुए हैं, मेरे चले गए हैं, ये बने हुए रहे। मैं मैडम आपको हकीकत बताऊं, मैंने गोपाल जी को पूछा, यार गोपाल जी सर मैं आज बड़ी दिक्कत है, टूर्नामेंट्स की तैयारी चल रही है और मैं थोड़ा मंदसौर के उधर हूँ, फिर नीमच आऊंगा, आप क्या करें? तो गोपाल जी ने कहा कि सर टेंशन मत लो, आप एक काम करना, हमारे चार बुरा के जो लोग हैं, ए बेटा ए बेटा देख, तेरे पास जो है ना वो मेरे पास भी है, पर मेरे पास जो है ना, हाँ देख इधर, हाँ हाँ इधर देख बेटा, इधर देख, हाँ हाँ आया समझ तेरे, हाँ बिल्कुल मुझे पता है बेकार में। तो सर मैंने इनसे पूछा, मनोहर जी, गोपाल जी ने कहा, मैंने कहा सर क्या करना है कि यार चारभुजा कॉलोनी में आना है। मैंने कहा चारभुजा कॉलोनी कौन सी कॉलोनी? कि यार प्रतापगढ़ में रहते हो, आपको इतना पता नहीं है, आप टेंशन मत लो, आप पीलू से आना और पीलू से आके जैसे ही आप आओगे झांसड़ी वाले फंटे पे, मैंने कहा झांसड़ी फंटा उधर है, अरे नहीं मेरा मतलब है आप भुआ से फंटे पे आओगे, चारभुजा के काफी लोग उधर से आते हैं, आप किसी आदमी को हाथ देना, आपको आदमी सीधा चारभुजा कॉलोनी लेकर आएगा। मैडम मैं आपको सत्य बता रहा हूँ, इन्होंने कहा कि हमारे धार्मिक लोग हैं, हम तो गणपति भगवान की प्रार्थना कर रहे हैं, बहुत सज्जन लोग हैं, सात्विक लोग हैं। मैंने मैडम चार बजे का मैं आया था, मोटरसाइकिल नहीं ले गया मैं गोपाल जी सर के विश्वास में। इन्होंने कहा था कि चारभुजा के लोग उधर से निकलते हैं। मैंने जैसे ही चारभुजा का एक आदमी निकला, मैंने मांगू सिंह जी दायर करना है कोर्ट में, मैंने एक आदमी को हाथ दिया, गाड़ी को नहीं रोका। हाँ माताजी, फिर मैंने दूसरे आदमी को हाथ दिया, उसने भी गाड़ी को नहीं रोका। इस प्रकार से सर पीले कुर्ते में आप बैठे हुए हैं, दो घंटे थे, कम से कम बीस आदमी को हाथ दे दिया, पट्टे किसी ने गाड़ी को नहीं रोका, लेकिन मैंने हाथ ही नहीं दिया और dhanpal धमाका वहां से गुजरा, उसने तुरंत अपनी गाड़ी को रोका। तब मुझे पता लगा अपना ही अपने दर्द को समझता है।
तब पता लगा अपना ही अपने दर्द को समझता है, घुटना पेट की तरफ ही मुड़ता है। अब सर मोटरसाइकिल पर मैं और dhanpal जी, यानी कि मैं फुल प्लेट और dhanpal जी हाफ प्लेट, मैं फुल प्लेट और dhanpal जी हाफ प्लेट, हम दोनों मोटरसाइकिल पर बैठे थे। दोनों हम दोनों गंजे, हम दोनों टकले मोटरसाइकिल पर जा रहे थे। इतने में एक आदमी और मिला माताजी, जो dhanpal जी ने तुरंत गाड़ी को रोका। क्यों रोका? क्योंकि वो भी वो भी गंजा और वो भी गंजा, हम भी गंजे। अब मोटरसाइकिल पर हो गए हम तीन गंजे। अब मोटरसाइकिल पर हो गए हम तीन गंजे। हर कोई हमको ही देख रहा था, जो भी जा रहा था, कोई हमें चिकना, कोई टकला, टाट, न जाने किन किन नामों से हमको पुकार रहा था। मैडम ये सीन ऐसा लग रहा था, ये सीन देखो आप, एक कहानी सुनी कि तीतर के दो आगे तीतर, तीतर के दो पीछे तीतर, आगे गंजा पीछे गंजा, गंजे के पीछे गंजा, आगे टकला पीछे टकला, टकले के पीछे टकला। अब हर कोई देख, बड़ी बड़ी स्थिति खराब है। अरे मैडम आप हंस रही है वास्तव में। मैं भाभी जी आपको क्या बताऊं, मेरी जब शादी हुई ना तो बहुत बड़ी समस्या, अठारह साल की उम्र में मैडम मेरे बाल चले गए। कितने साल की उम्र में? अठारह साल की उम्र में बाल चले गए। तो मेरे दिल के अरमान मेरे दिल में रह गए। और प्रेमिका से मिलने के, हाँ आप क्या बात कर रहे हो है? एक जमाना था जब मेरे भी जुल्फे हुआ करती थी, एक जमाना था जब मेरे भी जुल्फे हुआ करती थी। गोपाल जी जुल्फे हुआ करती थी। गोपाल जी गोरी गोरी बालिकाओं की नजरें हमारे ऊपर भी पड़ा करती थी, नजरें तो अब भी टकराती है, अफसोस फिसल के आगे चली जाती है। है बहुत बड़ी समस्या है। तो मैडम अठारह साल की उम्र में मेरे बाल चले गए, मेरे दिल के अरमान भाई नितेश जी मेरे दिल में रह गए। ये देखकर हमारे पिताजी बहुत बड़ी टेंशन में हो गए। मेरे पिता ने मेरा फोटो गोपाल जी राजस्थान के हर जिलों में भिजवाया, लेकिन कोई फिर मेरे पिता ने मेरा photo America, Japan, England, New York, madam या कोई आदमी बैठा है कहो थोड़े भेजो कटे, America, Japan, England, New York, सोलह देशों के अंदर भिजवाया, कोई जवाब नहीं आया। फिर मेरे पिता ने मेरा फोटो, अब सर मैं क्यों मेरा मैं क्यों नमन करता हूं, तो सबने भिजवाया लेकिन कहीं से कोई जवाब नहीं आया। तब जो पीछे अंकल जी बैठे, मैं इनके पास आया। अंकल जी ने कहा कि क्या हुआ बेटा? मैंने कहा सर मेरा बहुत बुरा हाल है। कि क्या हाल है? मैंने कहा सर सोलह सौ लड़कियों ने मुझको रिजेक्ट कर दिया है, अभी तक मांडा नहीं हो रहा है इनका। बस इतनी सी बात है। राजस्थान का आदमी है, एक मेवाड़ी आन बान शान का साफा पहन और फिर कमाल देख। तो माताजी मैंने इनकी बात मानी, मेवाड़ी आन बान शान का एक साफा पहना और फोटो खिंचाया। मेरे पिता ने मेरा फोटो सीधा उत्तर प्रदेश अलीगढ़ में पहुंचाया और लड़की ने जैसे मेरे फोटो को देखा, लड़की ने लड़की ने जैसे ही मेरे फोटो को देखा, लड़की ने कहा कि वाह वेरी हैंडसम। वैसे ही कहा कि वाह वेरी हैंडसम सलमान खान, सैफ अली खान बाहुबली, वाह वेरी हैंडसम सलमान खान, सैफ अली खान बाहुबली। पिताजी शादी करूं तो सिर्फ सुरेंद्र सुमन से करूं, वरना जीवन भर कुंवारी रहूं। सर इस प्रकार मेरा मर्डा हो गया, लेकिन टेंशन ने फिर भी पीछा नहीं छोड़ा। सुहाग की सेज का वो अमूल्य पल आया, सुहाग की सेज का वो अमूल्य पल आया, और जैसी मैंने हेलमेट हटाया कि गंगा जमुना बहने लग गई, कि गंगा जमुना बहने लग गई। मैंने कहा पगली पगली ये गंगा जम, भाई नितेश सुन, पगली ये गंगा जमुना बहाने का वक्त नहीं है। या नितेश समझ कि सुहाग रात का समय है और गंगा जमुना बहे है, तू तो नवा नवा आदमी जानता है। हाँ कि पगली ये गंगा जमुना बहाने का समय नहीं है, मेरे सिर पर केवल बाल ही तो नहीं है। पगली ये गंगा जमुना बहाने बहाने का, कविता का मर्म समझना, पगली ये गंगा जमुना बहाने का वक्त नहीं है, मेरे सिर पर केवल बाल ही तो नहीं है। और पगली, अब मैं कविता, अब मैं सुनना कविता का मर्म, कविता क्यों लिखी जाती है, केवल हंसने के लिए नहीं। द्रौपदी अगर हंसी थी, एक हंसी उसने बेकार हंसी, तो उसके पीछे महाभारत हो गया था। और कवि का कर्तव्य है कि कुछ न कुछ देकर के जाए। अब कविता का आप जितने हंसे उसको एक तरफ रख दीजिएगा, और अगर सुरेंद्र सुमन ने अगर कोई बात
वाचालम और पंगुम लंघते गिरी यत्कृपा तमहं वंदे परमानंद माधवम।
एक स्थिति, एक परिस्थिति ऐसी आ जाती है कि जब आदमी, जब एक नारी नवदुर्गा का रूप ले लेती है, और जब एक पुरुष जिसके हाथ नहीं वो हथियार उठा लेता है, जो आंखों से अंधा है वो देखने लग जाता है, उस परिस्थिति के अंदर कि हैवानों की जब शिकार मासूम कली हो जाती है, गिद्धों ने नोचा चिड़िया को वो ऐसे नोची जाती है, तो रो रो कर मानवता भी तार तार हो जाती है, अरे रो रो कर मानवता भी तार तार हो जाती है। हैवान दरिंदों की फांसी क्यों बार बार टल जाती है, हैवान दरिंदों की फांसी क्यों बार बार टल जाती है। हैवान मांगू सिंह जी ने ऐसा केस कभी नहीं लड़ा, लेकिन कुछ लोग लड़ जाते हैं। अभी भी एक केस हुआ और दरिंदे को बचाया जा रहा है। तो हैवान दरिंदों की फांसी क्यों बार बार टल जाती है, अश्रु एक नहीं गिरता वो तिल तिल मरती जाती है, रुंदन क्रंदन चिल्लाहट में प्रश्न पूछती जाती है,
पैदा ना हो बेटी घर में श्राप यही दे जाती है, हैवान दरिंदों की फांसी क्यों बार बार टल जाती है। अंतिम पंक्तियों में अंतिम,
आग तो आग है, आग ही रहने दो। मेरे देश को कोई तोड़ नहीं सकता, मेरे देश को कोई बिखेर नहीं सकता। जब तक हमारी एकता जिंदा है तब तक हम बिखर नहीं सकते। अब पांच मिनट आपसे अब मैं मांग रहा हूं। आग तो आग है, आग ही रहने दो, प्यार तो प्यार है, प्यार ही रहने दो। नफरत कभी जिस चमन में खोलने वालों, ये हिंद की जमी है, हिंदुस्तान रहने दो। ये हिंद की जमी है, हिंदुस्तान रहने दो।
दुख और कष्ट इस बात का है कि जिस हिंदुस्तान के अंदर मां सीता ने जन्म लिया, जिस मां सीता की पावनता के अंदर स्वयं धरती मां मां सीता को लेने के लिए आती है, नवदुर्गा सीता और गीता का यह देश है, उस देश के अंदर यदि किसी मां बहन और बेटी के साथ अगर एक मिनट के अंदर तीन के साथ बलात्संग हो जाए तो जिम्मेदारी हमारी बन जाती है, प्रश्न हमारा बन जाता है।
कि प्रश्न आज भी, माताजी अब मैं एक मिनट मांग रहा हूं आपसे, कि प्रश्न आज भी द्वापर से क्यों नारी का अपमान हुआ, प्रश्न प्रश्न आज भी द्वापर से क्यों नारी का अपमान हुआ। भरी सभा में चीरहरण फिर भी सन्नाटा पसरा और आके जंघा बैठ द्रौपदी संस्कारों का हाथ हुआ। अगर कोई व्यक्ति आज के हिंदुस्तान में यदि कह दे तो मेरी जिम्मेदारी, तब चार पंक्ति आपके बीच में निवेदन करता हूं। मेरा गला काम नहीं करे, लेकिन आप मुझे लगे कि चार भुजा मैं प्रतापगढ़ के अंदर पढ़ रहा हूं, प्रतापगढ़ के श्रोता बैठे और ये कवि सम्मेलन यहाँ पर बहुत कम लोग हैं, लेकिन ये कवि सम्मेलन आप यहाँ पर बैठे हैं, मैडम इतनी देर से विराजित है, तो ये कवि सम्मेलन अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है। मुझे लग रहा है कि शायद यहाँ पर एक करोड़ श्रोता से कम श्रोता नहीं है। मैं आपके बीच कम निवेदन निवेदन है और तब तालियां बजाना, बाकी मत बजाना, एक ताली न बजे। मैडम एक निवेदन इसलिए निवेदन है क्योंकि आपकी पहुंच वहां तक है और वहां तक है तो ये पहुंच सुरेंद्र सुमन का संदेश वहां तक जाना चाहिए। मैं निवेदन करता हूं। एक निवेदन सत्ता से स्वीकार हमारा कर लेना, एक निवेदन सत्ता से स्वीकार हमारा कर लेना, और संविधान की धाराओं में एक कानून बना देना। एक निवेदन सत्ता से स्वीकार हमारा कर लेना, संविधान की धाराओं में एक कानून बना देना। तो भला संग करने वालों को अरे मंजर यह दिखला देना, कि भला संग करने वालों को अरे मंजर यह दिखला देना, और बीच सड़क पे हैवानों को फांसी पे लटका देना, बीच सड़क पे हैवानों को फांसी पे लटका देना, बीच सड़क पे हैवानों को।
भंग भंग करके इनको सूली पे लटका देना, बीच सड़क पे हैवानों को फांसी पे लटका देना। इतने बलशाली लोग थे कि यदि भीम अगर पैर जमाए तो धरती जाने कितने गज तक जल जाए, और यदि अर्जुन अगर अपना बाण उठाए तो अंतरिक्ष कहां तक भेद के चला जाए। लेकिन फिर भी वो दृश्य हुए तो जिम्मेदारी हमारी थी, हमारी है और हमारी रहेगी। अंतिम पंक्तियों में केवल निवेदन करता हुआ एक गौ माता का संदेश आप तक जाए, केवल एक बंद पढ़कर अपना स्थान ले रहा हूं। <clears throat> एक निवेदन करता हूं, स्वीकार मेरा ये कर लेना। एक निवेदन सबसे है, एक निवेदन सबसे है, स्वीकार मेरा ये कर लेना। और एक प्रश्न ये सबसे है, उत्तर खुद को ही देना। गौरक्षा के खातिर अपना कर्तव्य निभा देना, के गौरक्षा के खातिर अपना कर्तव्य निभा देना। और गाय हमारी माता है उसको कटने ना देना, गाय हमारी माता है उसको कटने ना देना, गाय हमारी माता है उसको कटने ना देना। बोले भारत माता की, भारत माता की, वंदे वंदे, जय जवान। गुरु है देश हमारा, गौरव का गुणगान करें, और मर्यादा पुरुषोत्तम की मर्यादा का मान रखें। धर्म गुरु है देश हमारा, गौरव का गुणगान करें, मर्यादा पुरुषोत्तम की मर्यादा का मान रखें। मुंह में राम बगल में छुरिया, ऐसे हम ना वार करें। मुंह में राम बगल में छुरिया, ऐसे हम ना वार करें। और नवदुर्गा सीता गीता सा बेटी का सम्मान करें, नवदुर्गा सीता गीता सा बेटी का सम्मान करें, नवदुर्गा सीता गीता सा हर बेटी का सम्मान करे। तो सबक सिखा देना कि आंख उठाए कोई भेड़िया उसको सबक सिखा देना, और बहन बहू और बिटिया की मिलकर लाज बचा लेना। कृष्ण कन्हैया की धरती पे अपना कर्तव्य निभा देना, और कृष्ण कन्हैया की धरती पे अपना कर्तव्य निभा देना। और छाती चीर दुशासन के कुत्तों को सबक सिखा देना, छाती चीर दुशासन के कुत्तों को सबक सिखा देना, छाती चीर दुशासन की कुत्तों को सबक सिखा देना। तो हैवानों की जब शिकार मासूम कली हो जाती है। संस्कृत में एक श्लोक आया कि माना कि धृतराष्ट्र अंधे थे। आप कथा में जाते हैं कि माना माना कि धृतराष्ट्र अंधे थे मैडम, पर कानों से सुन सकते थे। माना कि धृतराष्ट्र अंधे थे पर कानों से सुन सकते थे। गांधारी की आंखों पर पट्टी थी, ममता की पट्टी थी, कान उनके भी सुन सकते थे। अरे गांडीव धारी अर्जुन आपके तीर तरकस में क्यों धरे रहे? सहस्त्र बल धारी गदाधारी भीम आपकी गदा चुप क्यों रही? धर्मराज युधिष्ठिर आपका धर्म कहां सो गया था?
द्वापर में पांडवों की संख्या पांच थी, कौरवों की संख्या सौ थी। दुख और कष्ट इस बात का है, आज के वर्तमान में पांडव लोगों की, अच्छे लोगों की, सच्चे लोगों की संख्या पांच नहीं हजार है। दुष्ट, नीच और पापियों की संख्या केवल पांच है। लेकिन दुख इस बात का है कि पांडव द्वापर में भी चुप थे और पांडव आज के वर्तमान में भी चुप है। पांडव आज के वर्तमान, तब आपके बीच में निवेदन करता हूं। पूरा सर और किसी को काला पसंद है, मैं हकीकत बताता हूँ, किसी मेरी बीवी को टकला भी पसंद है। मजाक मजाक की बात नहीं, उसमें कोई बात नहीं है। अब क्यों पसंद है, देखो मैडम ये बहुत बड़ी बात है, पांच मिनट आपके ले रहा हूँ। सर मांगू सिंह जी के कारण है, इसका लॉजिक है, तथ्य है, एक धारा लगती है इसके ऊपर। गंजा आदमी पत्नी को क्यों पसंद है? क्योंकि देखो इधर मेरी बीवी क्या कहती है, मैं गंजा हूं, मैं टकला हूं, इसका मुझे बहुत गम है। मैं गंजा हूं, मैं टकला हूं, इसका मुझे बहुत गम है। लेकिन सर मेरी धर्म पत्नी को इसका लेस मात्र भी गम नहीं है, क्योंकि वो पूर्ण रूप से आश्वस्त है। क्यों तेरे ताली बजाई, तेरे कैसे पता लगा है? है? अभी तो अनुभव भी नहीं है, है? हाँ कि हाँ, अनुभव ले रहा है, ताली बजा रहा है। हाँ तो मैं गंजा हूं, मैं टकला हूं, इसका मुझे बहुत गम है, लेकिन मेरे धर्म पत्नी को इसका लेस मात्र भी गम नहीं है, क्योंकि वो पूर्ण रूप से आसक्त है कि मेरे पति के सिर पर चांद है, इसलिए किसी दूसरे चांद का साया उन पर पड़ नहीं सकता, इसलिए अपनी पत्नी पसंद है। ये पत्नियों का है। तो आपको बीच में नहीं पता कि डार्लिंग तू पहले से कितनी बदल गई और पहले कितनी स्लिम थी, क्यों मोटी हो गई। या पत्नी का जवाब कि डार्लिंग तुम पहले से कितने बदल गए और पहले बाल वाले थे क्यों टकले हो गए, पहले बाल।